hello friends, मैं सरोज अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको ये डिज़ाइन बताने वाली हूँ। ये देखिए कितना सुंदर बन के आता है। फ्लावर से बनते हैं ये छोटे छोटे बहुत ही अच्छा लगता है। बच्चों के sweater पे भी डाल सकते हो और बड़ों के sweater पे भी डाल सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है बन के। आज मैं ये आपको बताने वाली हूँ। देखिए, आज मैं आपको ये डिज़ाइन बताने वाली हूँ। इसमें मैंने बेसिक रो डाल रखी है, एक सीधी और एक उल्टी। टू रोज़ डाल रखी है मैंने और इसमें फोर के मल्टीपल फंदे लेने हैं। देखिए, पहले हमने एक सीधा बना लिया, धागा अपनी तरफ़, एक, दो, तीन तीन फंदे स्लिप कर लिए, फिर से धागा दूसरी साइड, एक सीधा धागा अपनी साइड, एक, दो, तीन, धागा दूसरी साइड, फिर से एक सीधा धागा अपनी तरफ़, एक, दो, तीन, धागा दूसरी साइड, एक सीधा धागा अपनी साइड, एक, दो, तीन, ऐसे ये पूरी रो कंप्लीट करनी है हमने। ये देखिए लास्ट में भी सीधा आ गया। अब जी हमारी सेकेंड रो है डिज़ाइन की, उल्टी रो है। उल्टी रो को हमने पूरी उल्टी बना के कंप्लीट करना है। ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है और बहुत ही सुंदर लगता है। ये थर्ड रो है। थर्ड रो भी हमने पूरी सीधी सीधी बना के कंप्लीट करनी है।
जो फोर्थ रो है, उल्टी साइड, फोर्थ रो भी हमने पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट करनी है। ये डिज़ाइन बिल्कुल रेडीमेड जैसा लगता है, बहुत ही सुंदर बनता है। ये फोर्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमारी फिफ्थ रो है सीधी साइड से। ये देखना, अब हम, अब ध्यान से देखना। पहला फंदा हमने सीधा बना लिया, दूसरा भी सीधा बना लिया। हमने तीन स्लिप किए थे ना, एक बना लिया तीन में से, और जो दूसरे वाला है सेंटर वाला, इसको हम ऐसे करेंगे। One two three four, four time इसको हम निकाल देंगे ऐसे, और जे इसको भी ऐसे कर देंगे और फंदे को हम ऊपर ले आएंगे। और फंदे को हम ऐसे सीधी साइड को बना देंगे ऐसे। अब तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, और फिर से एक दो तीन चार। इस धागे को भी उधर कर देंगे, फंदे को ऊपर ले आएंगे और फिर से हम इसको बना देंगे सीधी साइड को ऐसे। फिर से
बोलो।
एक दो तीन, और फिर से हम इसको निकालेंगे, एक दो तीन चार। अब इस धागे को भी उधर को कर देंगे, ऐसे इस फंदे को ले लेंगे, इसको सीधा बना देंगे ऐसे। ये देखिए, अब फिर से तीन सीधे बनाएंगे, एक दो तीन, और फिर से इसको एक दो तीन चार।
अब इसको सीधा बना देंगे ऐसे। फिर से तीन सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन। और फिर इसको निकालेंगे तीन, फोर फोर टाइम, एक, दो, तीन, चार। इसको भी पीछे कर देंगे। ऐसे फंदे को ले लेंगे सिलाई में, तो इसको अब हम बना देंगे। ये देखिए, फिर से तीन सीधे, एक, दो, तीन, इससे एक, दो, तीन, चार। इसको भी पीछे को कर देंगे, फंदे को सिलाई में डाल लेंगे। अब इन सबको ऐसे सीधा बना देंगे, ऐसे। और फिर से लास्ट में हमारे दो सीधे आ जाएँगे। अब जब उल्टी साइड है, इसको हम पूरी को उल्टा उल्टा बना देंगे। अब जो हमारा एक डिज़ाइन बन गया, अब हम इसको चेंज करेंगे डिज़ाइन को। अब देखना, एक सीधा बना लिया, दो सीधे बना लिए, तीन सीधे बना लिए। अब धागा अपनी तरफ, अगले तीन हम स्लिप कर देंगे, एक, दो, तीन। फिर से धागा उधर। ये देखिए जो हमने पहले बनाया था ना, चार टाइम निकाल के जो बनाया उसी को अब फिर से बनाएंगे हम। उसके साथ वाले जो तीन फंदे हैं उसको स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन। और फिर से जिसको हमने पहले बनाया था फोर टाइम उधेड़ कर, उसी को फिर से बना देंगे। फिर से इधर एक, दो, तीन, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, धागा दूसरी साइड, एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ, ऐसे इसको पूरी रो को कंप्लीट कर देना है। और फिर से तीन लास्ट में सीधे आ गए।
अब उल्टी रो हमने पूरी उल्टी बनानी है। देखिए हमने उल्टी रो बना ली है। इसके बाद टू रो हमने और बनानी है, एक सीधी एक उल्टी। उसके बाद मैं आपको आगे बताती हूँ। बहुत ही सुंदर फ्लावर बन के आते हैं इसके। देखिए, इस डिज़ाइन के बाद हमने एक इसके बाद उल्टी बनाई, एक सीधी, फिर से उल्टी। अब हम डिज़ाइन चेंज करेंगे, ये देखना। एक सीधा, दो सीधे, तीन सीधे, चार सीधे। अब इसको हम चार टाइम निकालेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब इस धागे को भी इधर कर देंगे, इस धागे, इस फंदे को ऊपर ले आएँगे, ऐसे सिलाई में डाल के इसको सीधा बना देंगे सबको, ऐसे। और फिर से तीन सीधे, एक, दो, तीन।
और फिर से इसको एक, दो, तीन, चार, चार टाइम निकाल देंगे, इसको पीछे कर देंगे, फंदे को ऊपर ले आएँगे, ऐसे इन सबको सीधा बना देंगे। फिर से तीन, एक, दो, तीन बना लिए और फिर से एक, दो, तीन, चार, इसको पीछे कर देंगे, फंदे को ऊपर ले आएँगे, ऐसे इन सबको सीधा बना देंगे। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन सीधे और फिर से इसको एक, दो, तीन, चार, चार बार निकाल के इसको फिर से फंदे को ऊपर ले आएँगे, इसको सीधा बना देंगे। अब एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बना दिए। इसके बाद हम इस पूरी रो को उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा डिज़ाइन बनना स्टार्ट हो गया है। ये देखिए ऐसा बन के आ जाएगा ये, फिर बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन जाता है ये। देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ मेरी आज की वीडियो समाप्त होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये मेरी अच्छी लगी हो डिज़ाइन तो इसको शेयर कीजिए, लाइक भी कीजिएगा और इसी तरह अच्छे डिज़ाइन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।